5000 साल पहले इसी स्थान पर हुआ था प्रभु श्री राम और रावण के बीच महायुद्ध और कंकालों के सबूत आज भी देखे जा सकते हैं। इस घटना का रहस्य जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, जिसकी शुरुआत होती है बेंगलुरु शहर से। यहाँ पर सौरभ नाम का एक विद्यार्थी विज्ञान की पढ़ाई कर रहा था। वो पूरी तरह से नास्तिक था और उसका मानना था भगवान इस दुनिया में है ही नहीं, जो भी है केवल विज्ञान है। एक बार उस कॉलेज के सभी विद्यार्थियों ने मिल करके श्रीलंका जाने की योजना बनाई। वे रावण की लंका को अच्छी तरह से एक्सप्लोर करना चाहते थे। चूँकि सौरभ पूरी तरह से नास्तिक था, ऐसे में उसने साथ जाने से मना कर दिया, लेकिन अन्य साथियों ने जैसे तैसे उसे मनाया और उसे साथ लेकर के वे सभी श्रीलंका के लिए रवाना हो गए। श्रीलंका पहुंचते ही वहां पर उन्हें एक शख्स मिला जिसने अपना नाम एपी बताया। उसकी बातों से ऐसा लग रहा था मानो वो श्रीलंका का कोना कोना जानता है, इसलिए सभी विद्यार्थियों ने एपी को गाइड के तौर पर रख लिया। सबसे पहले वे लोग उस स्थान पर गए जहां पर सीता माता को रखा गया था, जिसे अशोक वाटिका के नाम से जाना जाता है। इस स्थान को आज सीता एलिया कहते हैं, जो कि श्रीलंका में एक मंदिर के आसपास मौजूद है। चूँकि सौरभ पूरी तरह से नास्तिक था, ऐसे में वो इन बातों का अलग ही मतलब निकाले जा रहा था और इन सभी को विज्ञान के साथ जोड़ रहा था। अपनी इस यात्रा में आगे वो उस मंदिर की ओर बढ़ रहे थे जहां पर सीता माता ने अग्नि परीक्षा दी थी, जो कि श्रीलंका के वेलीमड़ा नामक जगह पर एक मंदिर में मौजूद है। लेकिन अचानक से मौसम ने अपनी करवट बदली और उस स्थान पर एक तेज तूफान आ गया। अचानक से एक पेड़ गिरने की अवस्था में आ गया और वो उन सभी विद्यार्थियों पर गिरने ही वाला था। इतने में एपी ने उस पेड़ को अपने हाथों से संभाल लिया। एपी की इस ताकत को देखकर सभी लोग बहुत हैरान थे। इसके बाद वे उस मंदिर पर पहुंचे जहां पर सीता माता ने अग्नि परीक्षा दी थी। लेकिन अब सभी को इंतजार उस जगह का था जहां पर प्रभु श्री राम और रावण के बीच में महायुद्ध हुआ था। श्रीलंका की रामायण रिसर्च कमेटी की जानकारी की माने श्रीलंका में आज भी उस युद्ध स्थान को युद्ध गनावा के नाम से जाना जाता है, जहां पर प्रभु श्री राम और रावण के बीच युद्ध हुआ था, जहां पर बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। लेकिन सौरभ किसी भी बात पर विश्वास करने को राजी नहीं था, क्योंकि उसका तो ऐसा मानना था कि रामायण कभी हुई ही नहीं थी। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसने सौरभ के भी रोंगटे खड़े कर दिए। वे सभी विद्यार्थी उस स्थान को अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर रहे थे। तभी एक जगह पर खुदाई के दौरान उन्हें कुछ ऐसा दिखाई दिया जिसने उनके रोंगटे खड़े कर दिए। वहां पर से उन्हें एक ऐसा कंकाल प्राप्त हुआ था जो किसी राक्षस के कंकाल के समान प्रतीत हो रहा था, क्योंकि उसके शरीर की आकृति मानवनुमा बिल्कुल भी नहीं थी। यह कंकाल देखकर सौरभ को भी बहुत ताजुब हुआ। एपी ने उन्हें बताया कि यहाँ पर समय के साथ बहुत सारे कंकाल निकलते आए हैं और जिनका शोध करने पर यह पाया गया है कि ये कंकाल तकरीबन 5000 साल पुराने हैं। वो जगह काफ़ी चमत्कारिक थी और अपने आप में ही बहुत सारे इतिहासों से भरी हुई थी। जब उन सभी विद्यार्थियों ने पूरी श्रीलंका को अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर लिया था, तभी उन्होंने देखा कि एपी तो वहाँ पर मौजूद ही नहीं है। वो अचानक से कहीं गायब हो गया था। सभी ने उसे ढूंढने का भी बहुत प्रयास किया, लेकिन वो कहीं पर भी नहीं मिला। लोगों का ऐसा कहना था कि वो स्वयं अंजनी पुत्र थे, यानी हनुमान जी, जो उन विद्यार्थियों को सही राह दिखाने आए थे, एक नास्तिक को आस्तिक बनाने आए थे। और इस घटना के बाद सौरभ भी सनातन धर्म की शक्ति को मानने लगा, रोजाना हनुमान जी के मंदिर जाने लगा और उसे विश्वास हो चुका था कि सचमुच में भगवान होते हैं। इस घटना को लेकर आप क्या विचार रखते हैं, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप भी सच्चे राम भक्त हैं तो जय श्री राम का जयकारा जरूर लगाइए और ऐसी ही वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी के लिए आप सभी दर्शकों को हर हर महादेव।